हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community में स्वागत करती हूँ। आज हम टीईटी के अंतर्गत सबसे अंतिम पक्ष पढ़ने वाले हैं, जो है हमारा अपठित गद्यांश। इस अपठित गद्यांश में दो प्रकार के तत्व आते हैं। एक तो अपठित गद्यांश भी होता है, कभी-कभी अपठित पद्यांश भी होता है। प्राथमिक कक्षाओं में पट-, अपठित जो आपके पक्ष हैं उससे प्रश्न नहीं पूछे जाते, लेकिन जो आपकी माध्यमिक स्तर की परीक्षा है, जहां पर आपके छठवीं से आठवीं तक है, तो आठवीं में कभी-कभी अपठित गद्यांश से प्रश्न संस्कृत में जिस तरह पूछे जाते हैं, आवश्यकता के अनुसार हिंदी भाषा में भी पूछ लिए जाते हैं। वैसे तो यह जो पक्ष है किसी न किसी रूप में हिंदी भाषा के अंतर्गत आपको भावार्थ, मुख्यार्थ, अर्थ स्पष्ट करने के लिए, आशय स्पष्ट करने के लिए पद्य और गद्य खंड दोनों से दिया जाता है। जहाँ किसी प-, कविता की पंक्ति के चार लाइन को देकर उसका संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या करने के लिए छठवीं से आठवीं तक आपको अवश्य तौर पर दिया जाता है। जहाँ तीसरी, चौथी, पांचवी की बात है, वहाँ भी आपके पद्यात्मक रचनाओं में से आपको उसकी व्याख्या करने दी जाती है। छठवीं से आठवीं के अंतर्गत सातवीं और आठवीं में कभी-कभी गद्य खंड से संबंधित पक्ष दे दिया जाता है, जिसकी व्याख्या आपसे पूछी जाती है, जहां आप उसके संदर्भ और प्रसंग को लेकर उसकी व्याख्या जो है करते हैं। परंतु अपठित गद्यांश क्या होता है, इसकी चर्चा आज हम यहाँ पर करेंगे, ठीक है। तो इस अपठित गद्यांश को जानने से पहले एक पक्ष को जान लेते हैं, जो है हमारा वाक्यांशों का एक शब्द। यदि हम वाक्यांशों के एक शब्द की बात करते हैं, जिससे संबंधित प्रश्न आपकी आठवीं की परीक्षा में कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो आखिर ये पक्ष क्या है अगर हम कहें तो उसको जानेंगे कि वाक्यांशों के एक शब्द की अगर हम बात कर रहे हैं, जब वाक्यांशों के एक शब्द की बात करेगा तो हमारे लिए क्या होगा। इस वाक्यांशों के एक शब्द को हम इंग्लिश में वन वर्ड सब्सटीट्यूट कहते हैं। इसके लिए हिंदी भाषा में अलग-अलग प्रकार के नाम जो हैं लिए जाते हैं। इसे कभी-कभी अनेक शब्दों का एक शब्द कहा जाता है, लेकिन अधिकांशतः इसे वाक्यांशों का एक शब्द कहते हैं, ठीक है। जो आपके द्वारा संधि की प्रक्रिया की जाती है, जहाँ पर वर्ण अक्षरों को मिलाया जाता है, वैसे ही की जाती है समास की प्रक्रिया। और समास की प्रक्रिया क्या होती है, जहाँ दो या उससे अधिक शब्द पद मिलकर एक नया शब्द पद बनाते हैं। तो कहीं ना कहीं बहुत सारे शब्द होते हैं जो एक ही शब्द के द्वारा उस अर्थ को संबोधित कर देते हैं। तो जहाँ एक विस्तृत तौर पर वाक्य का अंश है, मतलब विस्तृत तौर पर जो वाक्य है उसके अंश को प्रस्तुत करने की कला वाक्यांश कहलाती है। आज के समय में, वर्तमान समय में अगर देखा जाए तो प्रत्येक मनुष्य के पास सबसे बड़ी कमी है, वो है समय की।
इसलिए वह चाहता है कि कम से कम शब्दों में ज़्यादा से ज़्यादा भाव को प्रकट करने वाले तत्वों का वहाँ पर वो वर्णन कर सके। इसलिए कोशिश करता है कि शब्दों के एक समूह जो होती है उसके लिए एक शब्द में उसको समझाने का प्रयास करे। और ऐसी प्रक्रिया जिससे में बहुत सारे शब्दों के द्वारा एक ही अर्थ को बताने वाले शब्द को स्थापित कर दिया जाता है, इसलिए उसे स्थापन्न शब्द के भी नाम से पुकारा जाता है। वाक्यांशों का एक शब्द कहें, समूह शब्दों का एक शब्द कहें, अनेक शब्दों का एक शब्द कहें या इसे स्थापन्न शब्द कहें, तो आठवीं की परीक्षा में आपसे इससे संबंधित प्रश्न जो है वो कभी-कभी जानकारी के तौर पर पूछ लिए जाते हैं। ये बहुत बड़ा सा कोई कठिन प्रयोग नहीं है, यह हर परीक्षा प्रश्न पत्र में आपसे पूछे जाते हैं। इसकी एक शर्त होती है कि जिस तरह के शब्द प्रयोग किए जा रहे हैं वाक्य में, उसी से संबंधित प्रश्न के अंतर्गत उससे संबंधित उत्तर को लिखा जाए। जैसे विलोम शब्द की शर्त थी कि यदि वो तत्सम प्रभावी शब्द है तो उसका उत्तर भी तत्सम प्रभावी होगा, यदि वो हमारे लिए तद्भव प्रभावी है तो उसका उत्तर भी तद्भव प्रभावी होगा। वैसे ही वाक्यांशों के एक शब्द में उसी रूप का प्रयोग जो है वो किया जाता है। जब वह पूछता है वर्ष में एक बार होने वाला, तब हम वहाँ पर लिखते हैं वार्षिक। जैसे कि अगर कह रहा है वर्ष में एक बार होने वाला, अगर वो कह रहा है वर्ष में एक बार होने वाला, ठीक है, इसलिए अगर वर्ष में एक बार होने वाला कह रहा है तो इसका जवाब हम लिखेंगे वार्षिक। लेकिन अगर यही प्रश्न साधारण बोलचाल की भाषा में वर्ष के बदले प्रयोग करता है, जैसे साल में एक बार होने वाला, ठीक है, साल में एक बार होने वाला, ऐसी सिचुएशन में हम क्या करेंगे, जहां वह तत्सम का शब्द पूछा था कि वर्ष का था जो तत्सम था तो हमने उसका उत्तर वार्षिक लिखा था। साल में एक बार होने वाला कहेगा तब हम इसे सालाना कहेंगे, ठीक है। इसी रूप में अगर देखा जाता है जो दूर की सोचता है तो दूरदर्शी कहते हैं, ठीक है। इसी प्रकार जो आगे की सोचता है उसे अग्रसोची कहा जाता है, ठीक है। जिसके पार देखा जा सके तो पारदर्शी, जो आंखों के समक्ष हो तो प्रत्यक्ष कहलाता है, ठीक है। इसी प्रकार अगर देखा जाए तो अगर वो कहता है एग्जाम्पल के तौर पर कि पर्वत के ऊपर की समतल जमीन, भूगोल की भाषा में उसे हम पठार कह सकते हैं, लेकिन अगर हम साहित्यिक भाषा में कहें तो भूगोल, अगर उसकी बात कहेंगे कि पर्वत के ऊपर की समतल जमीन तो वो हमारे लिए उपत्यका कहलाएगी, ठीक है। और नीचे की जमीन है तो अधित्यका के नाम से पुकारी जाती है। जिसके अनेक रूप हों, जिसके बहुत से रूप हों कहता है तो बहुरूपी होगा। बहुत से रूपों को जो धारण करता है तो चूंकि वो उसकी विशेषता बन जाती है इसलिए उसे बहुरूपिया कहा जाता है, ठीक है। और इस तरह वाक्यांश जो दिया जा रहा है, एक पूरे वाक्य दिए जा रहे हैं जिसके अंतर्गत उसको एक ही शब्द से संबोधित किया जा सकता है, तो ऐसे तत्व को वाक्यांशों का एक शब्द कहा जाता है। तो प्रारंभिक कक्षाओं के अंतर्गत जहाँ पर बिल्कुल बहुत छोटे-छोटे जानकारी, जिस पक्ष में चांद पूरी तरह दिखाई देता है तो पूर्णिमा, जहाँ पर चांदनी रात होती है उसे शुक्ल पक्ष कहते हैं, जहाँ चंद्रमा का स्तर घटता जाता है और आधियारी रात होती है तो उसे अमावस्या कहते हैं। ऐसे प्रश्न आपको बच्चों को समझाने के लिए दिया जाता है। साधारण से शाक का आहार खाने वाला शाकाहारी, मांस का आहार खाने वाला मांसाहारी, जो फल का आहार खाता है फलाहारी, जो सभी चीज़ को खाता है उसे सर्वाहारी के नाम से पुकारते हैं। ठीक है, जो दैनिक वेतन पर कार्य करता है तो दैनिक वेतन भोगी कहलाता है। ठीक है, किसी कार्यालय पर कार्य करने वाला कर्मचारी को अगर हम कहते हैं तो कार्यालय कर्मचारी कहेंगे। ऐसे आपसे प्रश्न जो है वो वन वर्ड सब्स्टिट्यूट में पूछे जाते हैं। बच्चों को बिल्कुल प्राथमिक और आपकी माध्यमिक कक्षा में से माध्यमिक कक्षाओं में इसे स्थान दिया जाता है। छोटे-छोटे शब्द, छोटे-छोटे वाक्य के माध्यम से बच्चों को समझाने का प्रयास किया जाता है। तो इसी से संबंधित दो चार प्रश्नों को हल करते हैं और उसके बाद जानेंगे कि अपठित गद्यांश क्या होता है। तो अभी मैंने क्या बताया, अभी मैंने आपको वाक्यांशों का एक शब्द बताया। ऐसे शब्दों का समूह जिसके बदले में एक शब्द स्थापित कर दिया जाए, इसे ही स्थापन्न शब्द कहते हैं। अनेक प्रकार के शब्दों के लिए एक ही शब्द के द्वारा उसे समझाने का प्रयास किया जाए तो अनेक शब्दों का एक शब्द कहते हैं। चूँकि बहुत छोटे-छोटे शब्द के द्वारा एक वाक्यांश के द्वारा इसे समझाने का प्रयास किया जा रहा है, इसलिए इसे वाक्यांशों का एक शब्द भी कहा जाता है। ठीक है, तो इससे संबंधित प्रश्न कैसे आते हैं उसकी चर्चा यहाँ पर करेंगे। अब पहला प्रश्न दिया है, अतिवृष्टि शब्द हेतु उचित वाक्यांश का चयन कीजिए। ऑप्शन नंबर ए है अत्यधिक विचार करना, ऑप्शन नंबर बी है आपका अत्यधिक सूखा करना, ऑप्शन नंबर सी है अत्यधिक वर्षा होना और ऑप्शन डी है कोई नहीं। अति का मतलब होता है ज़्यादा, अति का मतलब होता है ज़्यादा और वृष्टि का मतलब होता है वर्षा, इसलिए इसका आंसर क्या होगा, अत्यधिक वर्षा होना। और जहाँ वर्षा कम होती है तो उसे अनावृष्टि के नाम से पुकारा जाता है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कम बोलने वाला व्यक्ति वाक्य हेतु उचित शब्द है समभाषी, कमभाषी, बहुभाषी और मितभाषी। जो व्यक्ति बहुत कम बोलता है उसे कहा जाता है मितभाषी। ठीक है, जो व्यक्ति ज़्यादा बात करता है उसे बहुभाषी कहते हैं। कमभाषी का कोई प्रयोग नहीं है और समभाषी का भी कोई प्रयोग नहीं है। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में। अब यहाँ आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में, जहाँ पहुँचा ना जा सके दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द का प्रयोग किए, क्या उसे अगम्य कहेंगे, क्या उसे आगम कहेंगे, क्या उसे आरोह कहेंगे, क्या उसे आगमन कहेंगे। तो यहाँ पर अर्थ को जानने के समय आगम यानी कि जहाँ से वो आया है, आरोह जहाँ हम चढ़ते हैं, आगमन जो आता है लेकिन जहाँ पहुँचा ना जा सके उसे अगम्य के नाम से पुकारा जाता है। अगले प्रश्न की ओर जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है? अनुगामी शब्द का सही अर्थ क्या है? ऑप्शन नंबर ए, जो अनुकरण करने योग्य हो, जिस पर अनुग्रह किया गया है, जो किसी के प्रति आसक्त हो और किसी के पीछे पीछे चलने वाला। अनु का मतलब होता है पीछे, अनु का मतलब होता है पीछे और गामी का मतलब होता है चलने वाला। तो इस तरह इसका आंसर होगा किसी के पीछे पीछे चलने वाला, इसे अनुगामी के नाम से पुकारा जाता है। ठीक है, तो इस तरह वाक्यांशों के एक शब्द से आपको प्रश्न जो है वो पूछे जा सकते हैं। अब आते हैं सबसे महत्वपूर्ण पक्ष जो है हमारा अपठित गद्यांश। ठीक है, अब ये अपठित गद्यांश क्या है? अपठित गद्यांश क्या होता है? एक ऐसा पक्ष होता है जो आपके द्वारा पढ़ा नहीं गया है। ध्यान से समझने वाली बात है कि अपठित गद्यांश, तो पठित का मतलब है जिसे पढ़ा गया हो। तो जब हम तीसरी, चौथी, पांचवी की बात करें या हम छठवीं, सातवीं, आठवीं की बात करें, वहाँ पर आपके हिंदी भाषा के पाठ्यक्रम में काव्य पक्ष और गद्य पक्ष होता है। काव्य पक्ष के अंतर्गत कविताओं से संबंधित पंक्तियाँ जो हैं वो कवियों के द्वारा लिखे गए लेख को छापा जाता है और गद्य खंड के अंतर्गत किसी कहानी, किसी कथोपकथन या किसी नाटक के पक्ष को वहाँ पर पाठ के माध्यम से प्रस्तुत किया जाता है। ऐसी परिस्थिति में जब आप पाँचवीं तक के स्तर की बात करते हैं, तीसरी, चौथी, पाँचवीं में, तो किसी पाठ की कविता के चार पंक्ति दे दी जाती है और उस चार पंक्ति का एक पक्ष पूछा जाता है कि प्रस्तुत पंक्ति, निम्नलिखित पंक्तियों का संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या कीजिए या संदर्भ प्रसंग सहित उसका अर्थ स्पष्ट कीजिए, भावार्थ लिखिए या जो भी। गद्य खंड से जब आप सातवीं आठवीं में जाते हैं तो कभी-कभी सातवीं आठवीं में अगर देखा जाए तो कोई एक गद्य खंड दे दिया जाता है। खासकर ये गद्य खंड वाला हिस्सा तो नौवीं से शुरू होता है, लेकिन आठवीं में भी अगर चाहे तो वो दे सकता है। लेकिन अधिकांशतः देखा जाए तो गद्य खंड से प्रश्न जो है नौवीं से बारहवीं तक पूछे जाते हैं। लेकिन फिर भी इससे भी प्रश्न बनते हैं कि किसी भी पाठ के अंदर जो गद्य का हिस्सा है जिसमें किसी कहानी, नाटक, उपन्यास या किसी भी तत्व का छोटी कथा का एक प्रसंग होता है जिसका कुछ विशेष पैराग्राफ दे दिया जाता है जिसका संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या करने के लिए पूछा जाता है। लेकिन अपठित क्या होते हैं कि संस्कृत की भाषा के अंतर्गत पाठ्यक्रम से बाहर का कोई ऐसा प्रयोग एक अनुच्छेद के तौर पर दिया जाता है और उस अनुच्छेद से संबंधित प्रश्न जो है आपसे पूछे जाते हैं। चूँकि आपने उसे कभी पढ़ा नहीं है इसलिए उसे अपठित गद्यांश और अपठित पद्यांश के नाम से पुकारा जाता है। दूसरी बात, इसके दो पक्ष होते हैं।
एक होता है प्रश्नोत्तर के माध्यम से उसका वर्णन प्रस्तुत करना। इस प्रश्नोत्तर के माध्यम से उस गद्यांश में दिए गए वाक्य के अंदर से ही प्रश्न बनाए जाते हैं। जैसे कि महाराणा प्रताप सिंह जंगल मारे मारे फिरते थे। अब ये प्रश्न बन सकता है कि महाराणा प्रताप सिंह कहाँ फिरते थे, ऐसा आपको वहाँ से ढूंढ कर लिखना होगा। एक पक्ष होता है कि यहाँ पर व्याकरणिक पक्ष पूछे जाते हैं। व्याकरणिक पक्ष में पर्यायवाची बताइए, यहाँ पर प्रयुक्त उपसर्ग और प्र-, और प्रत्यय के प्रयोग वाले निम्न शब्दों का मतलब ढूंढ कर लिखिए, या कह सकता है कि इस शब्द का विलोम शब्द लिखिए, या शीर्षक ढूंढने कहता है। कभी-कभी ऑप्शन वाइज दे देता है। ऑप्शन वाइज मतलब कि मान लीजिए इसी प्रश्न को बना देता है कि महाराणा प्रताप सिंह, अ, जंगल में मारे मारे फिरते थे। अब अगर उस प्रश्न बना दिया कि महाराणा प्रताप सिंह कहाँ फिरते थे, जंगल में, नदी के किनारे, उपवन में, देश विदेश में, ऐसा ऑप्शन भी आपको देकर अपठित गद्यांश से प्रश्न के माध्यम से पूछा जाता है। तो कहने का मतलब क्या हुआ, ऐसा गद्य और पद्य खंड जिसे पाठ्यक्रम के बाहर से लिया गया है, जिसे हमने कभी पढ़ा नहीं है, यदि उनसे संबंधित प्रश्न पद्यात्मक तौर पर और गद्यात्मक तौर पर हमसे पूछे जाते हैं तो ऐसे पक्ष को अपठित गद्यांश कहा जाता है। और इससे संबंधित दो प्रकार के पक्ष जो हैं प्रश्न के माध्यम से पूछे जाते हैं। एक तो प्रश्नोत्तरी के माध्यम से, जहां पर आपको प्रश्न दे दिया गया और संस्कृत भाषा में जिस तरह मैंने अभी बताया वैसे ही वाक्यांश में उसका उत्तर लिखना होता है। कभी उसी वाक्यांश का आपके जो है वो, अ, एमसीक्यू के माध्यम से लिखना होता है, कभी उसका व्याकरण पक्ष तो कभी उसके प्रश्नोत्तरी पक्ष जो है वो पूछे जाते हैं। तो यहाँ से शुरू करते हैं अपठित गद्यांश को, ठीक है। तो इस पैराग्राफ को पूरा पढ़ने की कोशिश करते हैं कि महाराणा प्रताप सिंह जंगल जंगल मारे मारे फिरते थे, अपनी स्त्री और बच्चों को भूख से तड़पते देखते थे, परंतु उन्होंने उन लोगों की बात नहीं मानी जिन्होंने उन्हें अधीनतापूर्वक जीते रहने की सम्मति दी, क्योंकि वे जानते थे कि अपनी मर्यादा की चिंता जितनी अपने को हो सकती है उतनी दूसरे को नहीं। एक बार रोमन राजनीतिक बलवाइयों के हाथों में पड़ गया। बलवाइयों ने उससे व्यंग्यपूर्वक पूछा, अब तेरा किला कहाँ है? उसने हृदय पर हाथ रखकर उत्तर दिया, यहाँ। चाहते हैं जो यहाँ ज्ञान के जिज्ञासुओं के लिए यही बड़ा भारी गढ़ है। मैं निश्चय पूर्वक कहता हूँ कि जो युवा पुरुष सब बातों में दूसरों का सहारा चाहते हैं, जो सदा एक नया अगुआ ढूंढा करते हैं और उनके अनुयायी बना करते हैं, वे आत्मसंस्कार के कार्य में उन्नति नहीं कर सकते। उन्हें स्वयं विचार करना, अपनी सम्मति आप स्थिर करना, दूसरों की उचित बातों का मूल्य समझते हुए भी उनका अंधा भक्त न होना सीखना चाहिए। तुलसीदास जी को लोक में इतनी सर्वप्रियता और कीर्ति प्राप्त हुई, उनका दीर्घ जीवन जो इतना महत्वमय और शांतिमय रहा, सब इसी मानसिक स्वतंत्रता और आत्मनिर्भरता के कारण। वहीं उनके स्वतंत्रता की ओर कम ध्यान दिया और अंत में आप अपनी बुरी गति की। जिस मनुष्य की बुद्धि और चतुराई उसके दृढ़ हृदय के आश्रय पर स्थिर रहती है, वह जीवन और कर्म क्षेत्र में स्वयं भी श्रेष्ठ और उत्तम रहता है और दूसरों को भी श्रेष्ठ और उत्तम बनाता है। प्रसिद्ध उपन्यासकार स्कॉट एक बार ऋण के बोझ से बिल्कुल दब गए। मित्रों ने उनकी सहायता करनी चाहिए, पर उन्होंने यह बात स्वीकार नहीं की और स्वयं अपनी प्रतिभा का सहारा लेकर अनेक उपन्यास थोड़े समय के बीच में लिखा। लाखों रुपए का ऋण अपने सिर से उन्होंने उतार दिया। इस तरह एक अनुच्छेद है जो आपको दिया है। अब इससे संबंधित प्रश्न की चर्चा करते हैं कि इससे संबंधित प्रश्न जो है वो किस प्रकार आता है, ठीक है। तो प्रश्न को देखें। प्रश्न ने क्या कहा है कि महाराणा प्रताप सिंह की पत्नी और बच्चे भूख से तड़पते थे, फिर भी उन्होंने किन लोगों की बात नहीं मानी। ऑप्शन है जो उनके विरोधी थे, ऑप्शन बी जो उनसे बदला लेना चाहते थे, ऑप्शन सी जो उनके दुश्मन थे और ऑप्शन डी जो उन्हें अधीनता पूर्वक जीते रहने की सलाह दिया करते थे। तो मैंने क्या बताया कि जिस तरह आपके प्रश्न पूछे जाते हैं तो यहाँ आपको उन्हीं प्रश्न का उत्तर एमसीक्यू के माध्यम से पूछा गया है। यदि वह चाहे तो इसके लिए आपको एक और दो लाइन जो है वो दे सकता है, जहाँ वह इसके प्रश्न का उत्तर लिखने के लिए जगह देता है। लेकिन कब की स्थिति में, जब वो प्रश्न पत्र आपकी व्याख्यात्मक हो, यानी कि आपका रिटर्न पेपर हो। लेकिन अगर वो एमसीक्यू वाला है तो वो एमसीक्यू ऑप्शंस ही देते हैं। तो जब हमने स्टोरी पढ़ी तो स्टोरी पढ़ने के बाद में जान लिया था कि स्टोरी में क्या कहा गया है। स्टोरी में क्या कहा गया है कि अपनी बीवी और बच्चों को भूख से तड़पते देखते थे, थे परंतु उन लोगों की बात वो नहीं माना करते थे जिन्होंने उन्हें अधीनता पूर्वक जिन्होंने उन्हें अधीनता पूर्वक जीवन जीने की सलाह जो है वो दिया करते थे। तो वो किन की बात नहीं मानते थे कि जो उन्हें अधीनता पूर्वक जीते रहने की सलाह देते थे उनकी बात महाराणा प्रताप बिल्कुल भी नहीं मानते थे। अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन में। सेकंड क्वेश्चन क्या कहा, एक बार रोमन राजनीतिक किनके हाथों में पड़ गया? ऑप्शन ए विदेशियों के, ऑप्शन बी बलवाइयों के, ऑप्शन सी शत्रुओं के और ऑप्शन डी राजा के सैनिकों के। तो वो किसके हाथों पड़ गया था? बलवाइयों के हाथों एक बार रोमन सैनिक जो है वो पड़ गया था। और उनसे पूछा गया, तो उनसे जब पूछा गया कि अब तेरा किला कहाँ है, तो उन्होंने हृदय पर हाथ रखकर कहा कि यहाँ, जहाँ ज्ञान के जिज्ञासुओं के लिए बड़ी भारी गढ़ इसे माना जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है ज्ञान के पिपासुओं के लिए, ज्ञान के पिपासुओं के लिए उनका किला कहाँ होता है? ऑप्शन ए हृदय में होता है, ऑप्शन बी गुरु के आश्रम में, ऑप्शन सी पूजा स्थल में और ऑप्शन डी मस्तिष्क में। तो सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं कि अपठित गद्यांश को जब आपको प्रश्न उत्तर हल करने के लिए दिया जाता है तो तब तक पढ़ा जाए जब तक उसके भाव, उसके अर्थ हर पक्ष आपके समझ में नहीं आ जाते। उसका साहित्यिक खंड भी आपको समझ में आना ज़रूरी है, उसका जो गद्य खंड है उसके अंतर्गत जो व्याकरणिक पक्ष है उसका भी समझ में आना ज़रूरी है। यदि बहुत तन्मयता के साथ में दो से तीन बार यदि आपने उस गद्यांश को पढ़ा है तो सहज ही उसके प्रश्न जो है आपको समझ में आएंगे, क्योंकि प्रश्न किसी भी लाइन से, किसी भी पक्ष से आपको दिया जा सकता है। तो यहाँ पर कह रहा है कि ज्ञान पिपासुओं के लिए उनका किला कहाँ होता है। तो जब बलवाइयों के हाथ पड़ गए थे, कौन? एक व्यक्ति जिन रोमन राजनीतिक जो थे, बलवाइयों के हाथ पड़ गए थे, उनसे पूछा गया कि अब तेरा किला कहाँ है, तो उन्होंने अपने हृदय पर हाथ रखा और कहा कि यहाँ। और उन्होंने ही कहा था कि इसका जो स्थान है ज्ञान पिपासुओं के लिए वो कहाँ है स्थान? हृदय में। कि ज्ञान के जिज्ञासुओं के लिए यही सबसे बड़ा भारी गढ़ है, यानी कि ज्ञान पिपासुओं के लिए उनका किला कहाँ होता है? उनके हृदय में होता है। अगले प्रश्न, गद्यानुसार किस प्रकार के युवा पुरुष आत्मसंस्कार के कार्य में उन्नति नहीं कर सकते? जब आपके द्वारा इस गद्यांश को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा गया है तो आप जानेंगे कि प्रश्न क्या पूछ रहा है। तो ऑप्शन ए है जो आलसी होते हैं, ऑप्शन बी जो दुर्बल संकल्प के होते हैं, ऑप्शन सी जो सदा एक नया अगुआ ढूंढा करते हैं, और ऑप्शन डी जो कामचोर होते हैं। तो यहाँ पर क्या बताया था? यहाँ पर कहा था कि युवा पुरुष जो आत्म संस्कार के कार्य में उन्नति नहीं कर पाते वो वही व्यक्ति होते हैं जो सदा एक नया अगुआ जो है वो ढूंढा करते हैं। तो यही व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति नहीं कर सकते। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न क्या कहता है? उपयुक्त गद्यांश का शीर्षक दें। आत्मसंस्कार, आत्मसम्मान, मानसिक स्वतंत्रता या आत्मविश्वास। तो इसका आंसर क्या होगा? आत्मविश्वास। यानी कि अगर देखा जाए तो मनुष्य में आत्मसम्मान के साथ साथ आत्मविश्वास का होना जरूरी है। जब वह जीवन में आत्मविश्वास को लेकर चलता है तो हर बुरे से बुरा कार्य भी उसके लिए सरलता के साथ में कट जाता है और वह सफलता की ओर बढ़ता है। ठीक है, अब आते हैं दूसरे पक्ष की ओर। दूसरा पक्ष यानी कि आपके दूसरे क्वेश्चन की ओर, जहां पर हम यहाँ पर एक नया पैराग्राफ जो है वो जानेंगे। अगला पैराग्राफ क्या कहता है? अगला पैराग्राफ कहता है, सुना है दधीची का वह त्याग, हमारा जातीयता विकास, पुरंदर ने पवि से है लिखा, अस्थि युग का मेरा इतिहास, सिंधु सा विस्तृत और अथाह, एक निर्वासित का उत्साह दे रहा अभी दिखाई भग्न, मग्न रत्नाकर में वह राह, धर्म का ले लेकर जो नाम, हुआ करती बलि कर दी बंद, हम ही ने दिया शांति का संदेश, हम ही ने दिया हम ही ने दिया शांति का संदेश, सुखी होते देखकर सानंद, विजय केवल लोहे की नहीं धर्म की रही धरा पर धूम, भिक्षु होकर रहते सम्राट, दया दिखलाते घर घर घूम। अब ये पैराग्राफ दिया है जिसके अंतर्गत एक दधीची जो थे ऋषि, उनके बारे में वर्णन किया है कि उनके त्याग का वर्णन किया है और लोगों को उत्साहित करने वाले पक्ष को यहाँ पर रखा गया है। दो से तीन बार यदि देखा जाए तो भारतवर्ष के अंतर्गत जो परोपकार के पक्ष को रखा जाता है, उसी परोपकार को बताने के लिए यहाँ पर विकास, परंपरा, परोपकार और हर प्रकार के भाव जो है दिखाई दे रहे हैं, उसी का वर्णन यहाँ पर किया है। अब इससे संबंधित प्रश्न कैसे पूछा जाएगा, ठीक है, तो सबसे पहले इससे संबंधित प्रश्न में देखते हैं क्या पूछ रहा है, दधीची ने क्या त्याग किया था। अब देखा जाए तो दधीची ने क्या त्याग किया था, तो दधीची ने त्याग किया था क्या धन का, क्या शरीर का, क्या अपनी अस्थियों का, क्या अपने व्रत का। तो दधीची को हमेशा एक ऐसा त्यागी महापुरुष माना जाता है जिन्होंने अपने अस्थियों का त्याग जो है वो किया था, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। निर्वासित किसे कहा गया है? अगर हम निर्वासित किसे कहा गया है कहें तो श्री कृष्ण को, श्री राम को, बुद्ध को या शिव को कहता है। तो निर्वासित किसे कहा गया है कहते हैं तो निर्वासित यानी जिसे निकाल दिया गया हो, जिसे जगह से, स्थान से हटा दिया गया हो। तो देखा जाए तो कृष्ण को हटाया नहीं गया था, ना ही बुद्ध को, ना ही शिव को। तो निर्वासित किसे किया गया था? तो निर्वासित किया गया था आपके किसको? कृष्ण, आपके रामचंद्र जी को, है ना। तो निर्वासित किसे किया गया था? तो निर्वासित किया गया था आपके रामचंद्र जी को। तो आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर आपका बी, ठीक है। अब आते हैं अगले प्रश्न में। धर्म के नाम पर बलि से क्या आशय है? क्या पशु बलि से, क्या नर बलि से, क्या राजा बलि से, क्या बलशाली से? धर्म के नाम पर बलि से आशय क्या होता है? जब धर्म के नाम पर बलि दी जाती है तो पशु बलि जो है वो धर्म के नाम पर दी जाती है, ठीक है। अगला, लोहे की विजय से क्या आशय है? लोहे की विजय से क्या आशय है? ऑप्शन नंबर ए मशीनों की जीत, ऑप्शन नंबर बी है हथियारों के चल पर जीत, ऑप्शन नंबर सी है लोहे का कारोबार और ऑप्शन नंबर डी है लोहा मनवाना। तो यहाँ पर हथियारों के चल पर जीत, इसे ही लोहे की विजय जो है वो कहा गया है। अगले क्वेश्चन की ओर जाते हैं। कौन सा सम्राट भिक्षु बन गया? यहाँ पर प्रश्न पूछ रहा है कि कौन सा सम्राट है जो भिक्षु बन गया था? अशोक, गौतम बुद्ध, बिंबिसार या रामचंद्र? तो कौन थे जो भिक्षु बन गए थे? जब उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी तो सम्राट अशोक हैं जो भिक्षु जो है वो बन गए थे। तो यहाँ पर आपके प्रश्न जो है इस तरह से आपका क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है अपठित गद्यांश से। इसी तरह कभी-कभी आपको अपठित गद्यांश के अंतर्गत जहाँ पर वन वर्ड सब्स्टिट्यूट के माध्यम से चीज़ों को पूछा जा रहा है तो आगे आते हैं, अगले पैराग्राफ को पढ़ते हैं। निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर उसके नीचे दिए गए बहुविकल्पी प्रश्नों में से सही विकल्प का चयन करें।
क्या कहते हैं, जनता के साहित्य का अर्थ जनता को तुरंत ही समझ में आने वाले साहित्य से हरगिज नहीं है। अगर ऐसा होता तो किस्सा तोता मैना और नौटंकी ही साहित्य के प्रधान रूप होते। साहित्य के अंदर सांस्कृतिक भाव होते हैं। सांस्कृतिक भावों को पाने के लिए बुलंदी, बारीकी और खूबसूरती होती है। उनको पाने के लिए, उस असलियत को पाने के लिए जिसका नक्शा साहित्य में रहता है, सुनने या पढ़ने वाले की कुछ स्थिति अपेक्षित होती है। वह स्थिति है उसकी शिक्षा, उसके मन के सांस्कृतिक परिष्कार की। जबकि साहित्य का उद्देश्य सांस्कृतिक परिष्कार को है, मानसिक परिष्कार है, यानी यहाँ पर साहित्य से संबंधित प्रभाव जो है यहाँ पर बताए गए हैं। तो साहित्य से संबंधित प्रभाव की यदि बात करते हैं तो साहित्य के अंतर्गत यहाँ साहित्य से संबंधित चीज़ों को बताने का प्रयास किया है। सबसे पहली बात यहाँ पर जनता के जो साहित्य है, जनता को तुरंत समझ में आ जाए ऐसा साहित्य हरगिज माना नहीं जाता, क्योंकि अगर जनता के द्वारा जो साहित्य में तोता मैना के किस्से बताते हैं या छोटी-छोटी बातें बता देते हैं या रंगमंच पर अभिनय कर देते हैं, अगर आवश्यकता पड़ती तो उसे ही साहित्य का रूप ले लिया जाता, लेकिन उनको साहित्य का रूप इसलिए नहीं माना क्योंकि उसमें कुछ पक्ष की अहमियत तो है परंतु प्रत्येक प्रकार के पक्ष की अहमियत नहीं है। इसलिए साहित्य के अंतर्गत उसके साहित्यिक संस्कृति का प्रभाव होना जरूरी है। इस साहित्यिक संस्कृति को जब हमें प्राप्त करना होता है तो उसके अंतर्गत साहित्य की जो बुलंदी है कि किस प्रकार की रचना के माध्यम से वह साहित्यिक जगत में अपनी चरम स्थिति पर पहुंचा है, उसके खूबसूरत से प्रभाव जो कवि और लेखक के द्वारा अपने मनोभावों को उसमें प्रस्तुत किया गया है, उसके जो असलियत है वही उस व्यक्ति के जहन में बस जाती है। इसलिए जब कोई व्यक्ति किसी साहित्य को पढ़ता या सुनता है तो हमेशा उससे कुछ सीखने के बारे में सोचता जरूर है, उससे कुछ चीज़ों को प्राप्त करना चाहता है। जैसे उससे वह शिक्षा प्राप्त करना चाहता है और उसके मन में उसके द्वारा जो सांस्कृतिक भाव हैं साहित्य जगत का, उसको प्राप्त करना चाहता है। जबकि साहित्य का एक रचना जब एक कवि और लेखक के द्वारा किया जाता है तो वह सांस्कृतिक रूप से चीज़ों को बताता तो है, अपने मानसिक प्रभाव को भी उन रचनाओं के माध्यम से प्रस्तुत करता है। तो जब आपने इस गद्यांश को पढ़ा तो इसकी व्याख्या करके आपने इसे समझने का प्रयास किया कि आखिर इस गद्यांश के मतलब से साहित्य के विशेष पक्ष को किस प्रकार उजागर किया गया है। तो चलते हैं इनसे संबंधित प्रश्नों को जानने के लिए। सबसे पहला प्रश्न कहता है कि उपयुक्त गद्यांश का शीर्षक दीजिए।
ऑप्शन ए है नौटंकी साहित्य प्रधान, ऑप्शन बी है सांस्कृतिक भाव, ऑप्शन सी है जनता के साहित्य का अर्थ और ऑप्शन डी है मानसिक परिष्कार। अब यहाँ पर देखा जाए तो अभी मैंने आपको इसकी व्याख्या बताई कि सच्चे अर्थ में संस्कृति का जो प्रभाव है जनता के साहित्य के अंतर्गत मानसिक और सांस्कृतिक दोनों प्रभाव होते हैं। तो जनता के लिए साहित्य का अर्थ क्या होता है यही इस अनुच्छेद में बताया गया है ना, इसलिए उपयुक्त गद्यांश का उत्तर होगा जनता के साहित्य का अर्थ। ठीक है, अब आते हैं साहित्य के अंदर क्या होता है। सांस्कृतिक भाव निहित होते हैं कि खूबसूरती निहित होती है कि मानसिक परिष्कार निहित होता है, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। देखा जाए तो किसी भी साहित्य के अंतर्गत सांस्कृतिक भाव जो है वो निहित होते हैं, लेकिन जैसे आवश्यकता एक व्यक्ति महसूस करता है उस सांस्कृतिक भाव के साथ साथ वह मानसिक भाव को भी प्रस्तुत करना चाहता है। लेकिन किसी भी साहित्य के अंतर्गत उसके साहित्यिक सांस्कृतिक के भाव जो हैं विशेष तौर पर देखने को मिलते हैं। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जनता के साहित्य का क्या अर्थ है? ऑप्शन ए सांस्कृतिक भावों को पाने की सूक्ष्म पहचान, सांस्कृतिक परिष्कार की स्थिति को प्राप्त करने वाला साहित्य, मानसिक परिष्कार की स्थिति को प्राप्त करने वाला साहित्य, या ऑप्शन डी है सभी। तो देखने वाली बात है कि जब जनता के साहित्य की बात की जा रही है तो जहाँ साहित्य के अंतर्गत सांस्कृतिक परिष्कार तो होते ही हैं और जनता चाहती है कि साहित्य के अंतर्गत जो सांस्कृतिक परिष्कार है, उसकी बुलंदी है, उसके उद्देश्य है, सारी चीज़ों के साथ में हमें ज्ञान और शिक्षा भी प्राप्त हो। इसलिए जनता के साहित्य के अंतर्गत सांस्कृतिक भाव को पाने की सूक्ष्म पहचान भी होती है, सांस्कृतिक परिष्कार की स्थिति को प्राप्त करने वाला साहित्य भी होता है, मानसिक परिष्कार की स्थिति को प्राप्त करने वाला साहित्य होता है। यानी कि पूरे प्रभाव जो है यहाँ जनता के साहित्य में अर्थ के माध्यम से प्रस्तुत होते हैं। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। साहित्य का उद्देश्य क्या है? साहित्य का क्या उद्देश्य है? ऑप्शन ए तुरंत समझ में आ जाना, ऑप्शन बी सांस्कृतिक और मानसिक परिष्कार, ऑप्शन सी शिक्षा और ऑप्शन डी है आपके लिए इनमें से कोई नहीं। सबसे अच्छा साहित्य वही होता है जिसके अंतर्गत सांस्कृतिक परिवेश के साथ साथ उसके मानसिक परिवेश को भी देखने को मिलता है। इसलिए साहित्य का उद्देश्य होता है कि सांस्कृतिक और मानसिक परिष्कार को ऐसे प्रयोग से रचा जाए कि जनता को वह साहित्य बड़ी सरलता से समझ में आ जाए। ठीक है, अब आते हैं अगले पक्ष की ओर। प्रश्न पूछ रहा है कि भा-, सांस्कृतिक भावों को ग्रहण करने के लिए क्या ज़रूरी है। ऑप्शन ए सुनने वाले की शिक्षा, ऑप्शन बी सुनने वाले के सांस्कृतिक परिष्कार, ऑप्शन सी सुनने वाले का मानसिक परिष्कार और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो देखने वाली बात है कि जब एक सांस्कृतिक भावों को ग्रहण करना जाता है तो वह व्यक्ति सुनने वाला जो है वह शिक्षा भी प्राप्त करता है, सांस्कृतिक पक्षों को भी प्राप्त करता है और मानसिक पक्षों को भी प्राप्त करता है। इसलिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में।
अगला क्वेश्चन जो है यहाँ पर पद्य खंड से दिया है, ठीक है। हालांकि पद्य खंड से दिया है तो समझने का इसको प्रयास करेंगे कि किसी प्रकार से भी इसमें कोई जो आपके परेशानी है वो ना हो। ज़रूरी नहीं है कि आपको अपठित गद्यांश से ही प्रश्न दिए जाते हैं, इसलिए मेरी एक कोशिश है कि हर पक्ष के अंतर्गत जहाँ तत्व होते हैं, जैसे आपके सिलेबस में मेंशन नहीं है, बार बार मैंने कहा है कि भाषा कह देने से हम उसका दायरा सीमा जो है वो बांध नहीं सकते। कब कहाँ कौन से पक्ष से किस प्रकार का प्रश्न वो पूछ ले, उसकी पूरी तैयारी हमारे पास होनी चाहिए, ठीक है। इसलिए जहाँ अपठित गद्यांश का है, कभी-कभी अपठित पद्यांश से भी प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं। तो यहाँ अपठित पद्यांश यानी कि निम्नलिखित काव्यांश, काव्यांश यानी किसी कवि के द्वारा रची गई एक रचना खंड से प्रश्न जो है एक पद्य खंड को दिया गया है और उससे संबंधित प्रश्न जिस तरह गद्यांश के थे वैसे ही पद्यांश से पूछा जा रहा है। तो काव्य के अंश को ही काव्यांश कहा जाता है। इस काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर उनके नीचे दिए गए बहुविकल्पी प्रश्नों में से सही विकल्प का चयन करें कहता है। लीक पर वे चले चलें जिनके चरण दुर्बल और हारे हैं, हमें तो जो हो हमारी यात्रा से बने ऐसे अनिर्मित पंथ प्यारे हैं। साक्षी हो राह रोके खड़े पीले बांस के झुरमुट कि उनमें जा रही है जो हवा, उसी से लिपटे हुए सपने हमारे हैं। कितनी खूबसूरत पंक्तियां हैं देखिए। अगर आप कविताओं की बात करते हैं तो मैं चूँकि हिंदी की शिक्षिका हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं हिंदी की शिक्षिका हूँ इसलिए हिंदी भाषा मुझे प्रिय है। हर भाषा की अपनी एक अस्तित्व होती है, हर भाषा अपने आप में महान होता है, हर भाषा की अपनी पहचान, उनका उद्देश्य ज्ञान के साथ साथ हर प्रकार की जानकारी प्रदान करना होता है। एक कवि जो अपनी मन स्थिति को कविताओं के माध्यम से दूसरे तक पहुंचाना चाहता है, एक लेखक जो सामाजिक और हर प्रकार की परिवेश की घटनाओं से आपको अवगत कराना चाहता है। तो कुछ कविताएं और कुछ कहानियां जो होती हैं वो आपको शिक्षा और ज्ञान देने के लिए, आपको उत्साहित करने के लिए और मोटिवेट करने के लिए रची जाती हैं। बहुत से कवि ऐसे हैं जिनकी रचनाओं में अगर देखा जाए तो रामधारी सिंह दिनकर की बात कहें या हरिवंश राय बच्चन की बात कहें, वो हमेशा लोगों में उत्साह, उमंग और जोश जगाने का प्रयास करते हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर कितना खूबसूरत सा लिखा गया है कि लीक पर वे चले चले जिनके चरण दुर्बल और हारे हैं, हमें तो जो हो हमारी यात्रा से बने ऐसे अनिर्मित पंथ प्यारे हैं। साक्षी हो राह रोके खड़े पीले बांस के झुरमुट कि उनमें जा रही है जो हवा, उसी से लिपटे हुए सपने हमारे हैं। इससे संबंधित प्रश्न की चर्चा अब हम यहाँ पर करते हैं। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर वन में क्या दिया है कि बनी बनाई लीक पर कौन चलते हैं? ऑप्शन ए, जिनके चरण दुर्बल हों, जो दिल वाले हों, शक्तिशाली हों या जो मत वाले हों। तो यहाँ पर इस कविता के माध्यम से क्या कहा, लीक पर वे चले चलें जिनके चरण दुर्बल और हारे हैं। तो इसका आंसर होगा आपका option number A. Question number two क्या कहता है, राह रोके कौन खड़े हैं? जब आप कविता को पढ़ते हैं तो उसमें समझ में आएगा। ऑप्शन दिए पीले पास के झुरमुट, पीले बांस के झुरमुट, ऑप्शन बी है ऊंचे खड़े पर्वत, ऑप्शन सी है खरपतवार या ऑप्शन डी है विपत्तियां। तो जब आपने कविता को पढ़ा हुआ तो उसमें लिखा है साक्षी हो रोके राह खड़े पीले बांस के झुरमुट। तो ऑप्शन नंबर ए आपका इसका आंसर होगा। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। कवि के सपने किससे लिपटे हैं? क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन दिया है आम के वृक्षों से, बादलों से, पर्वतों से या बहने वाली हवा से। तो जब इस कविता को पढ़ें तो क्या कहा कि साक्षी हो राख रोके खड़े पीले बांस के झुरमुट, कि उनमें जा रही है जो हवा उसी से लिपटे हुए सपने हमारे हैं। तो किस में सपने लिपटे हुए हैं? बहने वाली हवा में। ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर, झुरमुट का अर्थ है ऑप्शन ए गट्ठर, ऑप्शन बी ढेर, ऑप्शन सी झुंड या ऑप्शन डी गड्ढे। ठीक है, तो झुरमुट क्या होता है? जहाँ पर चीज़ों का एक गुच्छा हो, झुंड हो, ठीक है ना। तो बांस के झुरमुट, जहाँ पर बहुत सारे बांस एक ही जगह उगते हैं उसे बांस का झुरमुट कहते हैं। तो झुंडों को ही झुरमुट के नाम से पुकारा जाता है। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। काव्यांश में लिपटे हुए का अर्थ क्या है? ऑप्शन नंबर ए जुड़े हुए, ऑप्शन बी मरमरते हुए, ऑप्शन सी फंसे हुए और ऑप्शन डी आपका चिपके चिपटे हुए। तो देखा जाए तो काव्यांश में लिपटे हुए का मतलब है कि उन हवाओं के साथ में जो उनके सपने हैं वो उन हवाओं में, बहते हुए हवाओं में उनके सपने जो हैं वो जुड़े हुए हैं, लिपटे हुए हैं। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहते हैं, अपठित पद्यांश को पढ़कर निम्नोक्त प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर दिया है पद्य खंड में से कविता दिया है, रात यूं कहने लगा मुझसे गगन का चांद, रात यूं कहने लगा मुझसे गगन का चांद, आदमी भी क्या अनोखा जीव होता है, उलझने अपनी बनाकर आप ही फंसता और फिर बेचैन हो जगता न सोता है। जानता है तो कि मैं कितना पुराना हूँ, मैं हो चुका हूँ देख मनु को जन्मते मरते, और लाखों बार तुझसे बाद पागलों को भी चांदनी में बैठ स्वप्नों पर सही करते। तो यहाँ पर बड़ी खूबसूरत सी कविता है, मनस्वी शैली में लिखी गई है। प्रकृति का मानवीकरण अलंकार जो है यहाँ पर किया गया है। जब एक कवि अपने मन की भावनाओं को बतलाना चाहता है तो कभी-कभी वह प्रकृति का माध्यम लेता है। क्या कभी गगन इंसान से बात कर सकता है? वो तो एक प्राकृतिक तत्व है, लेकिन जब प्रकृति की तुलना एक मनुष्य की तरह क्रियात्मक स्वरूप में और सजीव रूप में बताया जाए तो जहाँ प्रकृति को मानवीय के रूप में क्रियाकलाप करते हुए बताया जाए तो वहाँ मानवीकरण अलंकार होता है। इसके पहले कविता जो आपने पढ़ी, उस कविता के माध्यम से आपने ये जाना कि वहाँ पर जो कवि है वह कवि इतनी खूबसूरत पंक्तियों के माध्यम से अपनी बात को कहने का प्रयास कर रहा था कि वहाँ पर उन्होंने एक मोटिवेशनल वाली बात बताई थी कि जो दुर्बल होते हैं उन व्यक्तियों के जीवन में कभी भी सफलता प्राप्त नहीं होती। जो अपने आगे बढ़ने के समय में विपदाओं को सामना करते हुए जाते हैं, जो अपने सपने को पूरा करने के लिए हर परिस्थितियों में आगे बढ़ते हैं, वही जीवन में सफल होते हैं। यानी कि जो आपके राह में जिस प्रकार झुंड बांस का है, जहाँ से हवा चल रही, जहाँ सपने, फिर भी हवा कभी भी रुकती नहीं है। हवा जिस तरह बहती हुई चली जा रही है तो सपने भी इंसान पूरा करता है, चाहे कितने भी लोग उन सपनों को पूरा करने वाले व्यक्ति के राह के बाधक क्यों ना हो, हर परिस्थिति में व्यक्ति सपना को पूरा करने के बारे में जरूर सोचता है। इसी तरह इस पंक्ति के माध्यम से देखा जाए तो वहाँ पर जहाँ उद्देश्यपूर्ण कविता की रचना की गई है, यहाँ पर बड़े खूबसूरत ढंग से उसे संवारने का प्रयास जो है वो किया गया है। और क्या कहा गया है कवि के माध्यम से कि रात यूं कहने लगा मुझसे गगन का चांद, आदमी भी क्या अनोखा जीव होता है, उलझने अपनी बनाकर आप ही फंसता, फिर बेचैन होता है, न सोता न जगता है। जानता है तू कि कितना पुराना हूँ, मैं चुका हूँ देख मनु को जन्मते मरते, और लाखों बार तुझे पागलों को भी चांदनी में बैठ स्वप्नों को सही करते। यानी कि यहाँ पर मानवीकरण अलंकार के माध्यम से कविता को प्रस्तुत करने की बात कही गई है। अब आते हैं इसके प्रश्न को जानने के लिए। यहाँ पूछा है कवि के अनुसार कौन अपने आप उलझने पैदा कर फंसता है, अनोखा जीव, आदमी, गगन का चांद या मनु। तो इसके माध्यम से वह क्या बताना चाह रहा है, कवि ने कहा है कि आदमी भी कितना अनोखा जीव होता है जो उलझने अपनी ही बनाकर उसमें फंसता जाता है। तो कौन होता है, यहाँ पर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है आदमी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, अनोखा जीव का समानार्थी क्या है। ठीक है, अब देखिए यहाँ व्याकरण का पक्ष ले लिया है, यहाँ व्याकरण का पक्ष ले लिया है कि एक विशेष प्रकार का जानवर को अनोखा जीव कहेंगे, कि उलझन पैदा करने वाले को अनोखा जीव कहेंगे, या एक विशिष्ट शारीरिक संरचना को हम अनोखा जीव कहेंगे, या अद्भुत प्राणी को अनोखा जीव कहा जाएगा। कविता की पंक्ति के माध्यम से यदि हम इसके उत्तर की बात की जाए तो अद्भुत प्राणी को ही अनोखा जीव कहा जाएगा, क्योंकि यह एक ऐसा व्यक्तित्व है जो इस समाज में अपने आप में अद्भुत प्राणी के अंतर्गत अपने पक्ष को रखता है, जहां वो विशेष प्रकार से अपने मन की भावनाओं को, विचारों को बांधकर उसके अनुसार फंसता चला जाता है। तो उस क्वेश्चन के अंतर्गत केवल दो ही क्वेश्चन थे जहां पर उससे संबंधित प्रश्न को पूछा। यदि आप चाहें यदि आप चाहें तो इसी कविता में से विशेष प्रकार के प्रश्न जो है बना सकते हैं। अगर मैं चाहूँ तो मैं इसी में आपको नया प्रश्न दे सकती हूँ, जैसे गगन का पर्यायवाची शब्द क्या होगा, तो आसमान, नभ, बाद कह सकते हैं, ठीक है। अब मैं कह सकूं चांद किसका तद्भव शब्द है, तो चंद्र का तद्भव है, ठीक है। इसी प्रकार आदमी के अनेकार्थी क्या हैं, तो वहां से प्रश्न बन जाता है। उलझन का समानार्थी शब्द बताइए, बेचैन में किस प्रकार के उपसर्ग का प्रयोग किया गया है, ठीक है। यहाँ पर कहता है एग्जाम्पल के तौर पर पुराना का विलोम शब्द क्या है, ठीक है। अगर इसी प्रकार कह सकता है लाखों कह रहा है, ठीक है, चांदनी कह रहा है, चांदनी किसका तद्भव शब्द है, ठीक है, चांदनी किसका तद्भव शब्द है। ऐसा स्वप्न का तद्भव शब्द क्या होगा, ये इतने प्रकार के प्रश्न आप एक पैराग्राफ से बना सकते हैं जो केवल आपके व्याकरणिक पक्ष से होंगे। इसके पहले जो आपको क्वेश्चन मैंने दी बताया कि अनोखा जीव मतलब आपके कवि के अनुसार जो है उलझने पैदा करके कौन फंसता है, तो अनोखा आदमी आपका फंसता है, आपका आदमी। अनोखा जीव का समानार्थी क्या है, लेकिन अगर व्याकरणिक पक्ष से प्रश्न बनाया जाए तो यहाँ तमाम प्रकार के व्याकरणिक पक्ष हैं, खासकर पर्यायवाची, तत्सम तद्भव, विलोम शब्द, ठीक है, इनसे संबंधित प्रश्न यहाँ पर व्याकरण पक्ष से पूछा जा सकता है। इसमें उपसर्ग और प्रत्यय को भी लिया जा सकता है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि एक गद्यांश जो दिए जाते हैं ना, उस गद्यांश के अंतर्गत एक वाक्य को रेखांकित कर दिया जाता है और उस वाक्य के रेखांकन को व्याख्या करने के लिए व्याख्यात्मक प्रश्नोत्तरी के माध्यम से आपको दिया जाता है, जिसे भाव पल्लवन करने के लिए कहा जाएगा। लेकिन चूंकि आपका एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे, इसलिए यहाँ शीर्षक पूछा जा सकता है, प्रश्नोत्तरी के माध्यम से एमसीक्यू से उसके आंसर जो है वो ढूंढने के लिए दिए जा सकते हैं। और जिस तरह के व्याकरणिक पक्ष और प्रश्नोत्तरी को लेकर चल रहे हैं, तो इसी पैराग्राफ में जहाँ केवल दो प्रश्न आपके, आपके एमसीक्यू के माध्यम से अगर आप चाहें तो यहाँ पर पूरी तरह से व्याकरण खंड को पूछा जा सकता है, ठीक है। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। यहाँ से देखते हैं अगला क्वेश्चन, ठीक है। सबसे पहले लास्ट क्वेश्चन है ये कि निम्नलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर उसके नीचे दिए गए बहुविकल्पी के प्रश्नों में से विकल्प का चयन करें। क्या दिया है पैराग्राफ में कि रत्न प्रसविनी है वसुधा, अब समझ सका हूँ। इसमें सच्ची समता के दाने बोने हैं, इसमें जन की क्षमता के दाने बोने हैं, इसमें मानव ममता के दाने बोने हैं, जिससे उगल सके फिर धूल सुनहरी फसलें। मानवता की जीवन श्रम में हंसे दिशाएं, हम जैसा बोएंगे वैसा ही पाएंगे। इसमें बड़े खूबसूरत से इस कविता के माध्यम से उम्मीद भरी बातों को बताने का प्रयास कवि के द्वारा किया गया है कि इस पृथ्वी के उस विशेषताओं को उजागर किया गया है कि इस पृथ्वी का जिसे हम माता तुल्य मानते हैं, जो हमें अपने संतान की तरह हर प्रकार के तत्वों को प्रदान करती है, अब हमारा इस पृथ्वी के प्रति कर्तव्य क्या है, अब हमारा इस पृथ्वी पर रहने वाले निवासियों के प्रति, समाज के प्रति, परिवार के प्रति, मानवता के प्रति कर्तव्य क्या है, हम क्या ऐसा करें जिससे समाज, देश, राष्ट्र की उन्नति और विकास हो। तो इस पृथ्वी पर जो रहने वाले लोग हैं उनको उत्साहित करने वाली पंक्तियों के माध्यम से यहाँ पर रचना जो है कवि के माध्यम द्वारा की गई है। अब यहाँ देखिए व्याकरण पक्ष को पूछा गया है। वसुधा का पर्यायवाची शब्द है option A Prithvi, option B Sudha, option C Surya, option D Vasudev. Sudha अमृत को कहा जाता है, सूर्य दिनकर को कहा जाता है, वसुदेव कृष्ण को कहते हैं। तो वसुधा का पर्यायवाची शब्द है हमारे लिए पृथ्वी। तो वसुधा का पर्यायवाची शब्द क्या है हमारे लिए? पृथ्वी। ठीक है, तो इसका होगा आंसर नंबर आपका ऑप्शन ए। कवि धरती में क्या बोने के लिए कहता है? कवि धरती में क्या बोने के लिए कहता है? ऑप्शन ए बीज बोने के लिए, ऑप्शन बी रत्न बोने के लिए, ऑप्शन सी समता, ममता और क्षमता को बोने के लिए, ऑप्शन डी मोती के दाने बोने के लिए। तो जब आप कविता को देखते हैं तो कविता के माध्यम से क्या कहा गया था? कविता के माध्यम से कहा गया था, एग्जाम्पल के तौर पर देखिए कि इसमें सच्ची समता, क्षमता और ममता के दानों को बोना है। तो क्या कहा गया था आपके इस आंसर के माध्यम से? क्या कहा था इसमें है आपके धरती में क्या बोने के लिए कह रहा है? तो धरती में यह हमारे लिए ऑप्शन नंबर सी समता, ममता और क्षमता बोने के लिए कह रहा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, सुनहरी फसलें किसे कहा गया है? सुनहरी फसलें किसे कहा गया है? मानवता को, दानवता को, ममता को या श्रम को? सुनहरी फसलों से तात्पर्य यहाँ पर, यहाँ पर आपकी मानवता है। जब मानवता के दाने बोए जाएंगे तो फिर से सुनहरी फसलें जो है वो खेतों में हवा से लहराएंगी, यानी कि जिससे उगल सके फिर सुनहरी फसलें मानवता की जीवन श्रम में हंसे दिशाएं। अब यहाँ पर कह रहा है दिशाएं कब प्रसन्न होंगी? ठीक है, जब सुनहरी फसलें लहलहाएंगी, जब मानव श्रम करेगा, जब सर्वत्र मानवता की भावना व्याप्त होगी, जब धरती रत्न उगलेगी। तो अभी मैंने पोएम के माध्यम से बताया कि जब तो मानवता की जीवन श्रम में हंसे दिशाएं कह रहा है, तो दिशाएं कब प्रसन्न होगी? जब मानवता जो के अंतर्गत देखा जाए तो मानव क्या करेगा? श्रम करेगा। तो मानव जब श्रम करेगा तो दिशाएं जो है वो चमक उठेंगी, प्रसन्न होंगी। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। कवि ने वसुधा को क्या कहकर पुकारा है? रत्नगिरी, रत्न प्रसविनी या रत्नगर्भा या रत्नाकर? तो रत्न प्रसविनी है वसुधा कहकर उन्होंने इस पृथ्वी को जो है कविता के माध्यम से वसुधा को उन्होंने रत्न प्रसविनी के नाम से पुकारा है। और इस तरह आपके इस प्रश्न के माध्यम से आपका जो अपठित गद्यांश है वो पूरा होता है। तो इस तरह आज हमारा टेट के अंतर्गत हिंदी भाषा से संबंधित पाठ्यक्रम जो है वो पूरा होता है। अब तक मैंने आपको संबंधित तत्वों में से वर्णमाला बताई, वर्तनी शुद्धिकरण, शब्द विचार, उसके बाद में शब्द पद जिसके अंतर्गत आपने विकारी और अविकारी शब्द पदों को जाना, उपसर्ग प्रत्यय, थोड़े से मुहावरे लोकोक्ति और संधि समास की भी चर्चा मैंने करी थी। और आज वाक्यांशों के एक शब्द के साथ साथ मैंने आपको अपठित गद्यांश और अपठित पद्यांश से संबंधित प्रश्नों को समझाया है। मेरी यह कोशिश रही है कि किसी भी पक्ष में आपको भटकाव महसूस ना हो। तो पहली से पाँचवीं तक के स्तर की अगर प्राथमिक कक्षा की बात करी जाए तो उसके अंतर्गत बहुत ही बेसिक आपके शब्द जो हैं वो पूछे जाते हैं। लेकिन छठवीं से आठवीं तक हिंदी भाषा के प्रश्नों का स्तर और उसके छोटे-छोटे टॉपिक में नए-नए रूप देखने को मिलते हैं। जहाँ चौथी पाँचवीं तक की बात की जाए तो अधिकांशतः थोड़े पर्यायवाची, विलोम शब्द या हमारे लिए थोड़ा सा समानार्थी शब्द, ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं। जब आप छठवीं से आप जाते हैं आठवीं तक तो वहाँ पर थोड़ा सा पर्यायवाची और समानार्थी और विलोम शब्द के साथ में अब यहाँ पर आपको तत्सम तद्भव, देशज विदेशज से संबंधित प्रश्न भी आपको पूछे जाते हैं। व्याकरण का वो पक्ष जिसे विकारी और अविकारी कहा जाता है, तो संज्ञा सर्वनाम जैसा शब्द तीसरी चौथी के अंतर्गत और पांचवी में जाते हैं तो क्रिया और विशेषण भी जुड़ जाता है। लेकिन छठवीं से आठवीं तक आप देखते हैं तो संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण के साथ में आप वहाँ पर क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, संयोजक और विस्मयादि बोधक को भी पढ़ते हैं, साथ ही कारक रचनाओं को भी पढ़ते हैं। तीसरी, चौथी, पांचवी तक आप वचन और लिंग को समझना जान जाते हैं और छठवीं सातवीं में आप काल के बारे में भी पांचवी के बाद से पढ़ना शुरू करते हैं। यानी कि शुरुआती दौर में भाषा से संबंधित बहुत ही छोटे व्याकरण आपको पूछे जाते हैं। लेकिन अब जब आप माध्यमिक शिक्षा में जाते हैं बेटा, तो माध्यमिक शिक्षा में जाते ही उसके प्रश्नों के दायरे पाठ्यक्रम के अनुसार बदलने लगते हैं। उपसर्ग प्रत्यय, मुहावरा, लोकोक्ति, वाक्यांशों का एक शब्द और थोड़ा सा संधि, थोड़ा सा समास आपके माध्यमिक कक्षा में आपसे पूछे जाने लगते हैं। तो मेरी यह कोशिश रही है, यदि किसी भी पक्ष से आपको प्रश्न पूछा जाए तो पाठ्यक्रम में उसे मेंशन नहीं किया है, फिर भी मैंने समझाने का प्रयास किया है। उम्मीद करती हूँ कि मेरे द्वारा समझाए जाने वाले टॉपिक्स के अंतर्गत आप अपने परीक्षा के पाठ्यक्रम को पूरी तरह से सॉल्व कर सकें, सारे क्वेश्चंस बना सकें, किसी प्रकार का भटकाव महसूस ना करें। तो आज इसके साथ में Competition Community के तरफ से मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि इतने समय तक आप मुझसे जुड़े रहें, हिंदी भाषा को आप पढ़ते रहें। उम्मीद करती हूँ आप अपनी परीक्षा में सफल हों और एक उचित मार्गदर्शन के माध्यम से एक सफल व्यक्तित्व को प्रदर्शित करते हुए एक शिक्षक के पद पर आप भी प्रतिष्ठित हों। सभी शुभकामनाओं के साथ, ढेर सारे आशीर्वाद के साथ लेती हूँ मैं विदा। आने वाले समय में यदि आवश्यकता के अनुसार हमारी संस्था के द्वारा कोई और कार्य किया गया तो हिंदी भाषा को लेकर पुनः आपसे मेरी मुलाकात होगी। तब तक के लिए मेरे सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार। Thank you so much, love you and God bless you to all my बच्चा।